हेलो, हाँ, dear student, welcome you to Stuti Academy and today we are going to start the first chapter of class 12th और JEE batch, that is solid state. Solid state is nothing a state of matter. और इसके बारे में ऑलरेडी हम लोग नाइन्थ में भी पढ़े हैं और एलेवेंथ में भी पढ़े थे। एलेवेंथ में हम लोगों ने गैसियस स्टेट के बारे में पढ़ा था और फिजिक्स में फ्लूइड मैकेनिक्स में हम लोगों ने लिक्विड के बारे में पढ़ा था। यहाँ हम लोगों को सॉलिड का डिटेल पढ़ना है। सॉलिड के डिटेल स्टडी के लिए दो बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। जो भी फिगर टू डायमेंशनल प्लेन पर हम लोग ड्रॉ करेंगे उसका थ्री डायमेंशनल इमेजिनेशन करना है आपको। और दूसरी बात, जब भी किसी फिगर में कहीं कोई डिफिकल्टी हो तो उस फिगर को एक दो बार खुद से ड्रॉ करना है, क्योंकि जब तक थ्री डायमेंशनल आपका अप्रोच नहीं होगा फिगर को समझने का, तब तक न्यूमेरिकल तो आप सॉल्व कर लेंगे, लेकिन बाकी पोर्शन क्वेश्चन का आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहला पोर्शन है imagination of crystal of solid, structure of solid, और दूसरा इंपॉर्टेंट पोर्शन आपका इसमें आएगा न्यूमेरिकल। तो न्यूमेरिकल तो फार्मूला ही बेस्ड होंगे, जिसमें एलेवेंथ के आपके मोल कंसेप्ट का थोड़ा सा इन्वॉल्वमेंट होगा। ऑलरेडी अगर जहां उसकी जरूरत होगी मैं दो चार दस मिनट उसको रिवाइव करा दूंगा, रसअप करा दूंगा। मोल कंसेप्ट के एक ही फार्मूला का यहाँ यूज है। और अगर आप एवोगाद्रो नंबर वगैरह के बारे में अगर अवेयर हैं तो आप इजीली इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखें कि solid state of मैटर में क्या-क्या स्पेसिफिकेशन है। बिल्कुल जीरो लेवल से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि मैटर का जब क्लासिफिकेशन किया गया तो मैटर को दो अलग-अलग डिफरेंट बेसिस पर क्लासिफाई किया गया, यानी बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन इसके दो थे। पहला बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन था arrangement pattern, arrangement pattern of constituent particle, arrangement pattern of constituent particle, और किसी भी सब्सटेंस के कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल के अरेंजमेंट पैटर्न पर उसका फिजिकल प्रॉपर्टी डिपेंड करता है। इसलिए आप कह सकते हैं मैटर के क्लासिफिकेशन का यह बेसिस जो था वह बेसिस था on the basis of their physical property, on the basis of their physical properties. और दूसरा हम लोगों ने क्लासिफाई किया था मैटर को on the basis of nature of constituent particle, और कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल के नेचर पर किसी भी सब्सटेंस का केमिकल प्रॉपर्टी डिपेंड करता है। इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि दूसरा क्लासिफिकेशन जो हम लोगों का था वह था on the basis of chemical nature of substances. तो दूसरा था nature of constituent particle, nature of कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल यानी किससे बना हुआ है, व्हाट इज द कंपोजिशन। तो नेचर ऑफ कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल मतलब कंपोजिशन के बेसिस पर हम लोगों ने क्लासीफाई किया था मैटर को, और कंपोजिशन किसी भी सब्सटेंस के केमिकल प्रॉपर्टी को डिसाइन करता है, इसलिए हम लोग इसको कह सकते थे कि chemical nature, chemical classification of matter यानी basis of classification is chemical properties. तो केमिकल प्रॉपर्टीज कहीं भी कह रहा हो उसका मतलब सिंपली आप समझेंगे व्हाट, कंपोजिशन। और अगर कहीं फिजिकल प्रॉपर्टी अगर कह रहा हो इसका मतलब क्या समझेंगे आप, अरेंजमेंट ऑफ कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल। इस अरेंजमेंट ऑफ कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल यानी फिजिकल नेचर के बेसिस पर जब मैटर को क्लासिफाई किया गया तो मैटर तीन क्लास में बेसिकली क्लासिफाई हुए, सॉलिड, लिक्विड और गैस। दो क्लास और मैटर का दिया है टेक्स्ट में, लेकिन उसके बारे में कहीं डिटेल कोई स्टडी नहीं करना है अभी इस इलेवेंथ ट्वेल्थ के लेवल में, इसलिए हम लोग उसको डिटेल नहीं पढ़ते हैं। दूसरा है प्लाज्मा और एक है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। तो अभी भी उसके बारे में बहुत सारा प्रॉपर्टी हम लोग को मालूम नहीं है, इसलिए उसको हम लोग आगे पढ़ेंगे हायर क्लासेस में। तो मैटर को क्लासीफाई जब किया गया on the basis of arrangement pattern of constituent particle, they are classified in solid, liquid and gas. जैसा कि आपको पता है कि सॉलिड, लिक्विड, गैस में कंपोजिशन सेम है, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल से कोई लेना देना नहीं है। How they are arranged, it is the main criteria, it is the main basis of difference in this state of matter. And solid state में आपको पता होना चाहिए जितने भी कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल हैं वो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल टाइटली पैक्ड होंगे, मतलब कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल के बीच कम से कम एक ऐसा एक्सिस हो जिस एक्सिस के अलॉन्ग फिजिकल टच हो। टाइटली पैक्ड का मतलब इतना क्लोज पैकिंग कि अब उससे क्लोजर प्लेस्ड करना पार्टिकल को पॉसिबल नहीं है। तो अब अगर यहाँ फिजिकल टच हो गया तो अब इससे क्लोज तो हम नहीं कर सकते। अब अगर कोई चाहता हो कि और क्लोज करें तो ओवरलैपिंग तो पॉसिबल है नहीं। मैटर का डेफिनेशन आप लोगों ने पढ़ा होगा कि matter is anything which occupy space. तो अगर यहाँ तक एक एटम है तो दूसरा एटम फिर इसी पोर्शन में नहीं आ सकता। ध्यान दीजिए, अगर यहाँ तक हमने एक एटम को रख दिया और दूसरे एटम को हम चाह रहे हैं कि वह ओवरलैप कर जाए, तो जहाँ तक यहाँ तक अगर एटम का एक पोर्शन है तो दूसरा पोर्शन फिर उसमें ओवरलैपिंग नहीं कर सकता। इसलिए इस तरह का तो चांसेस हम लोग सोच भी नहीं सकते। तो अब देखिए तो जरा, मैटर के क्लासिफिकेशन का बेसिस था अरेंजमेंट पैटर्न। सॉलिड सब्सटेंस उसको कहेंगे जिसमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल टाइटली पैक्ड हों। क्या हों? टाइटली पैक्ड हों। अब इस टाइटली पैक्ड होने का क्या-क्या कंसिक्वेंसेस होंगे वो हम लोग देखेंगे।
लिक्विड के कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल थोड़ा लूजली पैक्ड होते हैं, but still they are attracted with each other. Loosely packed है बट नॉट इट मीन्स कि उसके बीच कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जिस्ट कर रहा है, डिस्टेंस बढ़ने के चलते intermolecular force of course weak हो गए। तो लिक्विड में लूजली पैक्ड होंगे कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल। लिक्विड में क्या होंगे? Constituent particle will be loosely packed. और गैसियस स्टेट में जैसा कि आप नाइन्थ में भी पढ़े, इलेवेंथ में भी पढ़े, constituent particles are in random motion, that is they are free to move in any direction with different speed. और यह रैंडम मोशन गैसियस मॉलिक्यूल का सजेस्ट करता है कि दो मॉलिक्यूल के बीच कोई अट्रैक्टिव फोर्स एग्जिस्ट नहीं कर रहा, क्योंकि अगर इस दोनों के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जिस्ट करता, अगर यह बाउंडेड सिस्टम होता, तो एक मॉलिक्यूल जिस डायरेक्शन में मूव करता दूसरे मॉलिक्यूल को भी उसी डायरेक्शन में मूव करना होता। जैसे लिक्विड के अगर इस मॉलिक्यूल को हम लेफ्ट साइड अगर मूव कराएँ तो उसके साथ लिक्विड के सारे मॉलिक्यूल उसी डायरेक्शन में मूव करेंगे, because they are attracted with each other. Solid में तो टाइटली पैक्ड है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, तो इसमें तो कुछ शंका ही नहीं होना चाहिए। जिस डायरेक्शन में एक पार्टिकल को आप मूव कराएँगे, entire bulk will move in same direction. लेकिन गैसियस स्टेट में रैंडम मोशन मॉलिक्यूल का सजेस्ट कर रहा है कोई भी मॉलिक्यूल किसी भी डायरेक्शन में जाने के लिए फ्री है, means they are not connected with each other. इसलिए हम लोग यहाँ लिखते हैं कि there is no interaction between constituent particle, there is no interaction between constituent particle in gaseous state. लेकिन आगे चल करके आप लोगों ने वान डर वाल इक्वेशन पढ़ा होगा, जो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस में करेक्शन था, और उन्होंने सजेस्ट किया कि नहीं, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन गैसियस स्टेट में भी होते हैं, of course the force of attraction is quite weak, और उस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को हम बढ़ा सकते हैं by ex-, applying external high pressure and decreasing the temperature. और इसलिए गैसेस के जब टेम्परेचर को हम लोग कम करते थे, प्रेशर को बढ़ाते थे, तो गैसेस लिक्विफाई कर जाते थे, गैस लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता था, यानी strong force of attraction observable हो जाता था। मतलब पहले भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था बट वो वीक था, अब का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो क्या है, स्ट्रॉन्ग है। तो दो चीज आपको विशेष इसमें ध्यान देना है कि कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का ध्यान दीजिए, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल के इस अरेंजमेंट पैटर्न जो लिक्विड और गैस में हैं और एक लिक्विड को गैस में और गैस को लिक्विड में जो हम इंटरचेंज कर रहे हैं वो सजेस्ट कर रहा है कि इसके स्टे, स्टेट ऑफ मैटर के डिफरेंसेस में सिर्फ और सिर्फ difference intermolecular force of attraction के ऑर्डर का है, इंटरमोलेकुलर स्पेस का डिफरेंसेस है। लाइकवाइज अगर सॉलिड को आप लिक्विड में बदल रहे हैं तो लिक्विड भी सॉलिड में बदलेंगे। और यह इंटरचेंज भी यह सजेस्ट कर रहा है कि सॉलिड और लिक्विड के सिर्फ कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल के अरेंजमेंट पैटर्न में अंतर हैं। अगर टेम्परेचर बढ़ा दें सॉलिड का तो यह लिक्विड में कन्वर्ट होगा, लिक्विड का अगर टेम्परेचर घटा दें तो यह सॉलिड में कन्वर्ट होगा। और यहाँ से एक और इम्पॉर्टेंट बात आया, थर्मल एनर्जी, जिसके बारे में आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो थर्मल एनर्जी हम लोग क्या डेफिनेशन देते थे थर्मोडायनेमिक्स में? Thermal energy is energy arises due to molecular motion. Thermal energy is energy arises due to molecular motion. तो जिसका मोलेक्यूलर मोशन ज़्यादा है उसके थर्मल एनर्जी क्या होंगे? ज़्यादा होंगे। और जिसका मोलेक्यूलर मोशन कम है उसका थर्मल एनर्जी कम होगा। तो सबसे कम थर्मल एनर्जी solid state का, उससे ज़्यादा लिक्विड का और उससे ज़्यादा गैस का। इसलिए सेम टेम्परेचर पर अगर सॉलिड और लिक्विड हो तो liquid contain more thermal energy with respect to solid. उसके बाद एक लैटेंट हीट भी आप लोगों ने पढ़ा था कि स्टेट चेंज के दरमियान एक ऐसा स्टेट आता है जिसमें एनर्जी तो आप सप्लाई करेंगे but there is no change in temperature and the amount of energy which is supplied under constant temperature termed as latent heat. तो लैटेंट हीट भी सेम टेम्परेचर पर सॉलिड और लिक्विड के हीट कंटेंट, लिक्विड और गैस के हीट कंटेंट में डिफरेंस का रीजन है। तो एक ही टेम्परेचर पर अगर सॉलिड, लिक्विड और गैस तीनों रखे हुए हैं, तीनों के थर्मल एनर्जी कंटेंट अलग-अलग होंगे, उसके दो कारण हैं। सबसे पहला मोलेकुलर मोशन और दूसरा latent heat of phase change. अब जरा ध्यान दीजिए, हम लोगों को तो मोस्टली पढ़ना है solid state के बारे में। तो जरा आप solid state के बारे में हम लोग देखें तो सॉलिड वह स्टेट ऑफ मैटर था जिसमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल टाइटली पैक्ड थे। अब इस कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल के टाइटली पैक्ड होने का क्या सेंस है, तो जरा देखिए। तो अभी हमने बतलाया कि कम से कम एक ऐसा डायरेक्शन होना चाहिए जिस डायरेक्शन के अलोंग फिजिकल कांटेक्ट हो पार्टिकल्स के बीच। At least one direction must be existed in which there is physical contact. तो देखिए, तो एटम टू एटम के बीच फिजिकल कांटेक्ट है, लेकिन अगर इस डायरेक्शन में अगर हम आगे बढ़ रहे हैं तो एटम और एटम के बीच एम्प्टी स्पेस भी है। तो टाइटली पैक्ड होने के चलते एक चीज हमको समझ में आया कि इस टाइटली पैक्ड होने के चलते मॉलिक्यूल या एटम या आयन जो भी सॉलिड के कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल हैं उनके बीच का इंटरमोलेकुलर स्पेस कम होगा या मिनिमम होगा, यानी सॉलिड का इंटरमोलेकुलर स्पेस लिक्विड और गैस से काफ़ी कम होगा, यानी intermolecular space in solid is minimum. Intermolecular space क्या होगा? मिनिमम। दूसरा देखिए, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल फिजिकल कांटेक्ट में है, they are at the closest distance, तो इसके बीच के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होंगे? मैक्सिमम, यानी सॉलिड हैज हाईएस्ट या the strongest intermolecular force of attraction. ये क्या था? इंटरमोलेकुलर स्पेस, और यह क्या है? इंटरमोलेकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। तो इंटरमोलेकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा? द स्ट्रॉन्गेस्ट होगा। तो सॉलिड से weak intermolecular force of attraction liquid में, और लिक्विड से काफी weak intermolecular force of attraction gas में। अगर कंपैरिजन करना हो तो सॉलिड का इंटरमोलेकुलर स्पेस सबसे कम, उससे ज़्यादा लिक्विड का, और उससे बहुत ज़्यादा गैस का। अगर इंटरमोलेकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की बात की जाए तो सॉलिड का लिक्विड से ज़्यादा और लिक्विड से काफ़ी कम गैस का इंटरमोलेकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। तीसरी बात जरा देखें, molecular motion which is one of the most important parameter, molecular motion, molecular motion. Solid के कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल देखिए तो चारों तरफ से फिजिकली टच्ड हैं, और इसलिए अगर बीच का कोई एक मॉलिक्यूल चाहे कि हम मूव करें, एक और मैं फिगर को थोड़ा एक्सपेंड कर रहा हूँ, इसको आप अंडर, इस मॉलिक्यूल को हम चाह रहे हैं कि हम मूव कराएँ, तो यह मॉलिक्यूल अपने पोजीशन से इधर या इधर, दाएँ बाएँ या ऊपर नीचे किसी भी डायरेक्शन में ट्रांसलेटरी मोशन नहीं कर सकता, यानी यह यहाँ से अगर चाहे कि हम यहाँ आ जाए तो नहीं जा सकता। तब क्या होगा? क्या मोलेकुलर मोशन नहीं होंगे सॉलिड में? क्या थर्मल एनर्जी जीरो होगा? आप लोग ऑलरेडी स्टेट ऑफ गैसियस स्टेट में इलेवेंथ में पढ़े हैं। अगर वैसा सिचुएशन आप सोचते हैं जहाँ मोलेकुलर मोशन बिल्कुल हो ही नहीं, तो उस समय टेम्परेचर जीरो केल्विन होगा, विच इज अनअटेनेबल, और उस टेम्परेचर पर कोई एग्जिस्टेंस नहीं होगा किसी सब्सटेंस का। तो अब ये सॉलिड के पार्टिकल क्या करेंगे? सभी पार्टिकल अपने ही जगह पर हैं, चारों तरफ से, जैसे मान लीजिए हमारे फिंगर हैं, बीच के फिंगर हैं, तो चारों तरफ से फिंगर से टाइटली पैक्ड हैं, अट्रैक्टेड हैं। तो अब ये ट्रांसलेटरी मोशन तो नहीं कर सकता, लेकिन अपने ही पोजीशन के about to and fro vibratory motion कर सकता है। तो मोलेकुलर मोशन सॉलिड के दस स्लोएस्ट होते हैं, दस स्लोएस्ट होते हैं, और उसमें भी क्या, वाइब्रेट्स पार्टिकल Particle vibrates about their mean position, vibrate about their mean position, यानी सॉलिड के पार्टिकल का जो पोजीशन स्पेस में स्पेसिफाइड है, जिसको लैटिस पॉइंट कहेंगे हम लोग आगे चल करके, तो उसी पोजीशन के about to and fro motion करेगा। वो बहुत ज़्यादा ट्रांसलेटरी मोशन नहीं करेगा, उसी के बीच टू एंड फ्रो मोशन करेगा। और ये मीन पोजीशन वह पोजीशन है जहां उस to to and fro motion के दरमियान during the vibratory motion molecule spend maximum time, ज़्यादा से ज़्यादा समय इसी के बीच देगा मीन पोजीशन पर। लिक्विड के मॉलिक्यूल का स्पीड इससे काफ़ी ज़्यादा हो गया और गैस के मॉलिक्यूल का स्पीड द फास्टेस्ट होगा। और इस मॉलिक्यूलर मोशन के चलते अभी हम लोगों ने देखा थर्मल एनर्जी, तो थर्मल एनर्जी सॉलिड का क्या होगा, काफ़ी कम होंगे। Thermal energy content of solid minimum होगा, चूंकि मोलेकुलर मोशन क्या है इसका, लोएस्ट है। अब इस फिगर को ही देखिए, सॉलिड इतने टाइटली पैक्ड हैं कि एक पार्टिकल अपने अगल बगल के स-, जितने कोऑर्डिनेशन नंबर होंगे उतने पार्टिकल से वो स्ट्रांगली अट्रैक्टेड है। तो अब अगर इस पार्टिकल को हम चाहें कि थोड़ा सा आगे या पीछे करें, इसके वॉल्यूम को, इसके पोजीशन को चेंज करें, तो हम नहीं कर सकते, यानी they are incompressible in nature. तो अब सॉलिड के वॉल्यूम और shape, volume and shape of solid will be fixed. बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा रेड लिख रहा हूँ। Volume and shape of solid is fixed, not variable. और दूसरी काफी इंपॉर्टेंट बात, solids are rigid, solids are rigid, और सॉलिड के रिजिड होने का वही दो कारण है, strong intermolecular force of attraction and low molecular, lowest molecular. तो सॉलिड का intermolecular space minimum, intermolecular force of attraction the strongest, molecular motion slowest and hence thermal energy minimum. Solid के वॉल्यूम और शेप फिक्स्ड होंगे एंड सॉलिड्स आर रिजिड। और अब रिजिड जब हो ही गया तो फिर इसमें कोई शक नहीं है कि solids are incompressible in nature, solids are incompressible in nature. Of course liquids are also incompressible, only gases are compressible in nature. Compressibility means when external pressure increases, when external force applied, volume decreases. Okay? अब जरा देखिए सॉलिड के कैरेक्टरिस्टिक फीचर में इसके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल के अरेंजमेंट पैटर्न पर अब सॉलिड भी फर्दर क्लासिफाई किए गए। अभी हम लोगों ने मैटर का क्लासिफिकेशन किया on the basis of arrangement pattern of constituent particle, on the basis of way of arrangement of constituent particle, solid, liquid, gas. अब सॉलिड में फर्दर क्लासिफिकेशन किया गया, डिफरेंट बेसिस पर सॉलिड को अलग-अलग क्लास में क्लासिफाई किए गए। तो अब हम लोग जरा देखेंगे classification of solid, classification of solid. तो दो क्लासिफिकेशन का हम लोगों ने बेसिस बनाया। पहला क्लासिफिकेशन का बेसिस है arrangement pattern, arrangement pattern throughout bulk, throughout bulk arrangement pattern constituent particle का क्या है, और दूसरा nature of constituent particle, nature of constituent particle. अब पहला क्लासिफिकेशन जरा हम लोग देखा जाए, on the basis of arrangement pattern of constituent particle हम लोगों ने सॉलिड को क्लासिफाई किया दो क्लास में, एमॉर्फस एंड क्रिस्टलाइन। जरा देखते हैं, सॉलिड, एमॉर्फस एंड क्रिस्टलाइन दो क्लास में क्लासिफाई हुए। सॉलिड का क्लासिफिकेशन हुआ किसमें, एमॉर्फस एंड क्रिस्टलाइन। पहला पॉइंट 12th के चैप्टर का है जहां से क्वेश्चन अराइज होना स्टार्ट होगा, क्रिस्टलाइन। देखिए तो एमॉर्फस वैसे सॉलिड सब्सटेंस को कहा जाएगा जिसमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का अरेंजमेंट पैटर्न डिसऑर्डरली हो, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल अरेंज डिसऑर्डरली, यानी अलग-अलग पोर्शन में अरेंजमेंट पैटर्न अलग-अलग, कहीं पर मॉलिक्यूल देखिएगा नज़दीक है, कहीं पर मॉलिक्यूल दूर है, कोई फिक्स्ड पैटर्न ऑफ अरेंजमेंट नहीं है। और क्रिस्टलाइन सॉलिड ऐसे होंगे जिसमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल रिपीट करेंगे अपने पोजीशन को, यानी arrangement pattern throughout the bulk, throughout the solid same होगा। वैसे सॉलिड को हम लोग कहेंगे क्रिस्टलाइन सॉलिड। इसमें मॉलिक्यूल जहां तहां अरेंज है, इसमें कोई ऑर्डर ऑफ अरेंजमेंट नहीं। इसके बेसिस पर देखिए एमॉर्फस और क्रिस्टलाइन में दो कैरेक्टरिस्टिक फीचर डेवलप कर गए। तो सबसे पहले हम लोग एमॉर्फस का जरा समझें और तब हम लोग समझेंगे क्रिस्टलाइन का। तो एमॉर्फस में हम लोगों ने कहा कि कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल डिसऑर्डरली अरेंज्ड, यानी कहीं पर पार्टिकल देखिए नज़दीक है और कहीं पर पार्टिकल क्या है, दूर है। तो सबसे पहला constituent particle, constituent particle arranged disorderly, इसमें कहता है कि हालाँकि शॉर्ट रेंज ऑर्डर में एग्जिस्ट, थोड़े दूर के लिए कहीं कोई बल्क लेंगे तो उसमें हो सकता है आपको लगेगा कि ये मॉलिक्यूल जितना इससे इसकी दूरी है उतना ही ये दूर है, उतना ही ये दूर है, यानी चारों पार्टिकल लग रहा है कि इक्विडिस्टेंटली है, तो शॉर्ट रेंज ऑर्डर में एग्जिस्ट। यहाँ ये बात जरा इंपॉर्टेंट है, मैं कलर चेंज कर रहा हूँ। However short range order, short range order may exist, ठीक है। तो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल डिसऑर्डरली अरेंज्ड होंगे। इस डिसऑर्डरली अरेंज्ड होने का नतीजा ये होगा इसके दो तीन कैरेक्टरिस्टिक फीचर आएँगे, यानी जब इसको दो अलग-अलग प्लेन में कट करेंगे तो वहाँ पर क्लीवेज प्रॉपर्टी शो नहीं करेगा, दोनों सरफेस सेम नहीं होंगे, यानी does not show, does not show cleavage property. दूसरी बात, कहीं पार्टिकल क्लोजली अरेंज्ड हैं और कहीं पार्टिकल डिस्टेंटली अरेंज्ड हैं, तो इंटायर सॉलिड में इंटरमोलेकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का रेंज सेम नहीं है। जहाँ क्लोज अरेंज्ड है वहाँ intermolecular force of attraction है स्ट्रांग, और जहाँ डिस्टेंटली प्लेस्ड है वहाँ इंटरमोलेकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा। तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जहाँ क्लोज्ड है वहाँ ज़्यादा, जहाँ डिस्टेंटली प्लेस्ड है वहाँ कम। तो अलग-अलग पोर्शन में इंटरमोलेकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के ऑर्डर अलग-अलग होने के चलते मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट का सेम ऑर्डर नहीं होगा। यानी कभी मेल्टिंग पॉइंट उस पोर्शन का ज़्यादा होगा जहाँ क्लोजली अरेंज्ड हो, और उस पोर्शन का मेल्टिंग पॉइंट कम होगा जहाँ स्पार्सली अरेंज्ड हो। यानी having a range of melting, having, having, having range of melting. Range of melting point का मतलब हर पोर्शन का intermolecular force of attraction equal नहीं है, तो जब टेम्परेचर आप बढ़ाएँगे तो पहले सॉलिड सॉफ्टन होगा, हर तरफ के मॉलिक्यूल का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अलग-अलग है, different amount of energy absorb करके पहले तो उसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वीक होगा, सॉलिड पहले सॉफ्टन होगा देन मेल्ट करेगा। अचानक से शार्प मेल्टिंग पॉइंट नहीं होगा कि किसी एक फिक्स टेम्परेचर पर सारा का सारा intermolecular force of attraction break कर जाए और वो मेल्ट कर जाए, वैसे एमॉर्फस सॉलिड नहीं हो। दूसरी बात जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है एमॉर्फस सॉलिड के लिए, इसको आप इंपॉर्टेंट समझिए, तो इस एमॉर्फस सॉलिड के जरा पिक्चर को ध्यान से देखिए। एक डायरेक्शन में अगर हम बढ़ रहे हैं तो हो सकता है कहीं कोई एटम नहीं मिले, दूसरे डायरेक्शन में अगर आगे बढ़ रहे हैं तो एटम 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 बीच में वैकेंट स्पेस, तीसरे डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हैं तो एटम क्लोज, तो किसी डायरेक्शन में एटम क्लोज, किसी डायरेक्शन में एटम स्पार्सली अरेंज्ड, यानी अरेंजमेंट पैटर्न किसी भी डायरेक्शन में ऑलमोस्ट आइडेंटिकल है। ध्यान देखिए, हर डायरेक्शन में आर्बिट्रेरीली अरेंज होने के चलते मॉलिक्यूल किसी भी डायरेक्शन में जाएँगे ऑलमोस्ट अरेंजमेंट पैटर्न आपके क्या होंगे, सेम। लेकिन अगर इसमें किसी एक डायरेक्शन में जाएँगे तो, तो सिर्फ एटम, दूसरे डायरेक्शन में सिर्फ वैकेंट स्पेस, तीसरे डायरेक्शन में सिर्फ वैकेंट स्पेस, चौथे डायरेक्शन में सिर्फ एटम्स मॉलिक्यूल्स आयंस। तो अलग अलग डायरेक्शन में अरेंजमेंट पैटर्न अलग अलग, लेकिन इसमें आर्बिट्ररी अरेंजमेंट होने के चलते ऑलमोस्ट हर डायरेक्शन में एक जैसा पैटर्न मिलेगा। इसीलिए amorphous solids are termed as iso. देखो आइसो का मतलब होता है सिमिलर। तो जितने भी एमॉर्फस सॉलिड हैं आइसोट्रॉपिक होंगे। आइसोट्रॉपिक का मतलब फिजिकल प्रॉपर्टी, जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हुआ, रेसिस्टिविटी हुआ, ये सब हर डायरेक्शन में सेम होंगे, यानी isotropic in nature. All amorphous solids are isotropic, whereas crystalline solids are anisotropic. तो आइसोट्रॉपिक का मतलब क्या? Physical property, physical property similar along all direction, similar along all direction. तो ये चार कैरेक्टरिस्टिक फीचर हो गए आपके। Constituent particle arranged disorderly, however a short range order may exist, does not show cleavage property, having a range of melting point and boiling point, does not having sharp melting point. और दूसरा, जितने भी सॉलिड होंगे एमॉर्फस वे सभी आइसोट्रॉपिक इन नेचर होंगे। अब अगला देखिए क्रिस्टलाइन सॉलिड। तो क्रिस्टलाइन सॉलिड में कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल क्या होंगे? ऑर्डरली प्लेस्ड होंगे। कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल क्या होंगे? ऑर्डरली प्लेस्ड, यानी लॉन्ग रेंज ऑर्डर होगा, लॉन्ग रेंज ऑर्डर एग्जिस्ट। दूसरा, शोज क्लीवेज प्रॉपर्टी, अगर कहीं से भी आप कट करेंगे तो दोनों फेसेस आइडेंटिकल होंगे, क्योंकि अरेंजमेंट पैटर्न सेम है। शोज क्लीवेज प्रॉपर्टी, Phase properties shown by crystalline solid. तीसरी बात, हर पोर्शन का अरेंजमेंट पैटर्न कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का सेम है। ऐसा नहीं कि कहीं पर मॉलिक्यूल नज़दीक है और कहीं पर मॉलिक्यूल दूर है। हर डायरेक्शन में कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का अरेंजमेंट पैटर्न क्या है, सेम। तो हर डायरेक्शन में कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का अरेंजमेंट पैटर्न सेम होने के चलते फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हर डायरेक्शन में क्या होंगे, सेम होंगे। इसलिए having sharp melting point, having sharp melting point. और सबसे इंपॉर्टेंट पांचवी बात, anisotropic in nature, isotropic in nature मतलब फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट डायरेक्शन में different, physical property differs in different direction. Physical properties of solid differs in different direction. तीन बातों को आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले तो हम लोगों ने आज के क्लास में देखा कि आखिर सॉलिड है क्या। तो solid is a state of matter in which constituent particle arranged tightly, in which there is intermolecular space minimum, intermolecular force of attraction the strongest, molecular motion slowest, thermal energy content minimum, having fixed volume and shape and showing rigidity. अब हम लोगों ने सॉलिड को क्लासिफाई किया और क्लासिफिकेशन का पहला बेसिस था on the basis of arrangement pattern of particle through the bulk. उसके बेसिस पर हम लोगों ने सॉलिड को दो क्लास में क्लासिफाई किया, क्रिस्टलाइन सॉलिड और एमॉर्फस सॉलिड। एमॉर्फस सॉलिड में कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल आर्बिट्रेरीली अरेंज्ड थे, however they have short range order. They particle arranged arbitrarily, disorderly, however short range order may exist. दूसरी बात हम लोगों ने देखा, उस आर्बिट्ररी अरेंजमेंट के चलते ऑलमोस्ट हर डायरेक्शन का कंपोजिशन सेम था, हर एक्सेस के अलॉन्ग कंपोजिशन सेम था, इसलिए सॉलिड एमॉर्फस आइसोट्रॉपिक हो गए, यानी फिजिकल प्रॉपर्टी अलग-अलग डायरेक्शन में सेम। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि जो एमॉर्फस सॉलिड हैं उसमें चूंकि कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल अलग-अलग पोर्शन में अलग-अलग डिस्टेंस, अलग-अलग वे ऑफ अरेंजमेंट पैटर्न में अरेंज्ड हैं, इसलिए उनके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट शार्प नहीं होते थे, having a range of melting point and boiling point.
दूसरी बात हम लोगों ने पढ़ा क्रिस्टलाइन सॉलिड के बारे में कि क्रिस्टलाइन सॉलिड के कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल ऑर्डरली प्लेस्ड होंगे और वो लॉन्ग रेंज ऑर्डर होगा। ऐसा नहीं कि कहीं बाई चांस थोड़ी देर के लिए वो ऑर्डरली हो और बाद में फिर डिसऑर्डर्ड हो। लॉन्ग रेंज ऑर्डर होगा, थ्रू आउट द बल्क होगा और इस ऑर्डरली प्लेस्ड होने के चलते क्लीवेज प्रॉपर्टी शो करेंगे। Force of attraction among particles in all directions are identical, in all portion intermolecular force identical and hence they melt at sharp point. एक ही टेम्परेचर पूरे क्रिस्टल के हर जगह के कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन चूंकि इक्वल है, इसलिए एक ही टेम्परेचर पर हर जगह का intermolecular force of attraction break कर जाएगा and thence and hence having sharp melting point. और कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल ऑर्डरली प्लेस्ड होने के चलते अलग-अलग डायरेक्शन में कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का अरेंजमेंट पैटर्न अलग-अलग, इसलिए physical property different in different direction, differs in different direction. That's why crystalline solids are termed as anisotropic solid. ये आपके सॉलिड के कुछ बेसिक आइडियाज थे। अब हम लोग दूसरा क्लासिफिकेशन ऑफ बेसिस पर, on the basis of second classification हम लोग देखेंगे कि सॉलिड कितने क्लास में क्लासीफाई हुए। तो अगला क्लासिफिकेशन का हम लोग का बेसिस है nature of constituent particle of solid. अब वो एटम भी हो सकता है, मॉलिक्यूल भी हो सकता है, आयन भी हो सकता है, और हो सकता है कि एक फिक्स्ड फार्मूला ना हो करके काफ़ी long number of repeating unit of atom हो। उसके आधार पर हम लोगों ने सॉलिड को क्लासीफाई किया। मॉलिक्यूलर सॉलिड में मेटालिक सॉलिड, आयोनिक सॉलिड और चौथा कोवेलेंट एंड नेटवर्क। इसको हम लोग अगले क्लास में देखेंगे। इसके लिए पहले आप लोग इस चैप्टर के एक बार पढ़ें, इसको रिवाइव करें, ब्रशअप करें और धीरे-धीरे हम लोग इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे। अगले क्लास में हम लोग पढ़ेंगे, अगले सेशन में हम लोग पढ़ेंगे how solid classify on the basis of nature of constituent particle. Okay, thank you very much.